एक फैमिली हो तो अच्छा है, पर दू फैमिली हो तो और भी अच्छा है जूलिया के घर में हमेशे जगड़े होते रहते हैं मॉमी, डाड़ी, इस लड़ो मत पर लगता है, पैरेंट्स एक दूसरे से नफरत करने में कुछ जादा ही बिजी है मैं और नहीं सह सकती बस, मैं जा रही हूँ ओ नहीं मॉमी, क्या आप सच में हमें छोड़ कर जा रही है क्या हुआ हनी, वादा करती हूँ, मैं तुम्हारे लिए वापस आउंगी अलविदा दोस्तों, मेरे पास और भी ज़रूरी काम है मुझे पिंच करो, ये सब एक बुरे सपने के तरह लग रहा है मिस्सर डींजर कौन है, वो, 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 अराम से ये आडम है, और ये मॉम का नया बॉइफ्रिंड है हे रेबल, चलो घूमने चले और फिर एक तिन, क्या, पर्स, क्या मॉम वापस आ गई ये फर वला कोट है, ओ, पर ये मॉम का परफ्यूम तो बिल्कुल नहीं है मुझे समझ नहीं आया, जरा सुनिए माम, आप कौन है, ओ, मेरा नाम कौटनी है और मैं तुम्हारे डाडी की नई वाइफ हो, मुझे यकीन है हम घुल मिल जाएंगे ओ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, उसे पक्ड़ो हनी, तुम ठीक हो बेबी मुझे समझ नहीं आ रहा, हम समझाते हैं, कौटनी और मैं अब साथ हैं अच्छा है, है ना, तुम्हें मा की बहुत जरूरत है, हम बहुत अच्छी फैमिली बनेंगे कमाल है ना, चलो गले मिले, ठीक है, मैं आपके रास्ते से हट जाती हूँ ओ, शायद मेरे ले कोई आया है, खोलो, जूलिया, तुम आ गई, आपसे मिलकर खुशी हुई हम भी खुश है, स्वीठार, क्या चल रहा है, ओ हाँ, देखते हैं कौन जीतता है जूलिया तुमारे सब कहीं नहीं जाएगी, इस बारे में सोचना भी मत, आउट, मुझे जाने दो चलो भी, चलो चले, हमारा क्या, गुदास मत हो, स्वीटी, वो पक्का वापस आ जाएगी मेरे कूल पेरेंस के साथ गूमना हमेशा मज़ेदार होता है, मैं ये मूवी देखना चाहती हूँ बिल्कुल नहीं, मेरे पास इससे अच्छा आइडिया है, कूल बच्चे डरावनी मूवी देखते है चलो बेबी, मॉमी तुमारे साथ है ही, मेरे लिए रुको, रास्ते से हट जाओ, तफ मॉव माफी नहीं मांगती जूलिया ने माफी मांगी, ही, देख पर चलो, इसे मुझे दो, ये लो तुम्हारा पॉप को अनहनी किसी को तमीज सिखाने की जरूरत है बाद, ये मूवी तो बहुत डरावनी है मैं ये नहीं देखना चाहाती, क्या तुम्हें डर लग रहा है मैं और नहीं देख सकती ही, जूलिया कहां गई मुझे नहीं पता, वो अभी यहीं थी ए दोस्त, क्या तुमने देखा, वो कहां गई पूल पैरेंस ने अमने बेटी को ढूलने के लिए फूरा मूवी थेटर तेहसनेस कर दिया तुम या बैठे-बैठे क्या कर रहे हो, हाँ मैं तुमसे बात कर रही हूँ तुम से क्योर्टी गाड हो, अपना काम करो मुझे विश्वास नहीं हो रहा हमारी बेटी खो गई मॉम, डाड, मैं यहां हूँ मैं कितना डर गई थी फिर कभी ऐसा मत करना ये लो तुम्हार लिए गिफ ओ, मुझे मफिन्स पसंद है क्या हम देखना जारी रखे आउच, हमने पूरे जगा बरबाद कर दी ओ, वो बुरे लोग और अच्छे डाड, हर बार की तरह काम में बिजी है ही, आप क्या कर रही है पेओ, तुमने मुझे डरा दिया वैसे, मेरे पास तुम्हार लिए कुछ है वो, सिंड्रे लगा कैरेज पर खेलने से पहले तुम्हें खाना होगा शुक्रिया, मुझे भूक नहीं है ये लो, खा लो मेरी अच्छी बेटी और अब आज के काम की लिस्ट हाँ, आज के लिए इतना ही ओ, स्वीटी, तुम तो जीनियस हो तुम्हें अपना दिमाग तेज करना होगा ओ, नहीं, ये ज्यादा हो गया तुम कहां जा रही हो, हनी पजल्स कैसी रहेंगी ओ, नहीं, ये मेरे सब क्यों हो रहा है चिंता मत करो, हनी हम तुम्हें माहिर बना देंगे पजल्स, बोर्ट गेम्स, क्राफ्ट, म्यूजिक तो कहां से शुरू करें ये सब कब खर्दम होगा उफ, इसे क्या हुआ ओ, स्वीटी, तुम ठीक हो बल्कुल नहीं ये तो जूल्या के चेहरे का प्रेंट है कमाल का है चलो इसे यहां लटकाए ये बिल्कुल सही है जूल्या कहां गई एजी फैमिली से मिलने का वक्त है ये सोते हुए कितने प्यारे लग रहे है आ, मैं ठक गई हूँ ये गर साफ नहीं है पर कम से कम ये बोर्ट गेम्स तो नहीं खेलते उमीद है मेरे यहां जगा हो आखिरकार, अराम दायक सोफा गुट नाइट और स्वीट ड्रीम्स पर इस फैमिली में अलाम की जगा गिटार बुशता है उठ जाओ, उठ जाओ हाँ, अब ये होते हैं वेक अप कॉल ओ, या या ब्रेकपस्ट, कौन है ओ, क्या ये आप है मॉम क्या आप आवास थोड़ी कम करेंगी मुझे नहीं लगता मैं ऐसे सो सकती हूँ मैं कुछ चिप्स खा लेती हूँ ही, इसमें कुछ नहीं है यहां भी नहीं क्या आपको मेरी आवास सुनाई दे रही है खैर, मैं आपके रॉक शो के बीच में नहीं आऊंगी सबको अपना बर्ड़े पसंद होता है जब आपकी दो फैमिली हो तो आपको गिप्स भी जाजा मिलते है वा, डाट्स में तो दोस्ती भी हो गई पर मॉम्स भी नहीं वो डिजट कॉंटेस्ट कर रही है बेबी, अब तुम बड़ी हो गई हो मैं तुम्हारे गले लगती हूँ मैं तुम्हारे ले तुम्हारा फेवरेट चॉकलेट केक लाई हूँ दूसरों के तरह नहीं कोई बड़ी बात नहीं कम से कम ये मैंने अपने हातों से तो बनाया है जूलिया अपनी बर्ड़े कैंडल्स यहां लगाईगी वाँ ये चुनना असान नहीं है बोल्ड केक या प्यारा केक बहुत वाँ मैं हार मानती हूँ ओ नहीं स्वीटी उम्शर्मिंदा है हमारा ये मतलब नहीं था ये सब तुम्हारी वज़ा से है जड़ा देखो खुद को अ-ओ, शयाद यहां कुछ बड़ा होने वाला है एट, दो, तीन अब इसे कहते हैं स्वीट फ्रांक खुद को देखो, आप दोनों बहुत बनी हो हम देख रहे हैं कि तुम यहां बिल्कुल वक्त खराब नहीं कर रही छोटा वा मज़ाग बड़ी मस्ती में बदल गया डाइटिंग भूल जाओ प्रेकफस्ट में पीज़ा? क्यों नहीं? चीज डिलिशियस यह देखो, जाने पहे चाने लोग सर्प्राइस मुझे विश्वास नहीं हो रहा, जूलिया वो फास्ट फूट खा रही है मुझे गुस्सा आ रहा है एजी मॉम के साथ तुम कुछ भी खा सकती हो वेटर, बड़ा सा बर्गर लाओ वा, क्या यह पूरा मेरे लिए है ओ, हे भगवाद, प्यारे डैडी को गुस्सा आने वाला है एक मिनिट, मेरे पास एक आइडिया है यह बस छोटा सा मजाख है ओ, हे भगवाद, मेरी प्लेट में को क्योंच है यह कितना गंदा है टैडी, बच जाओ, तो मजाख तो नहीं कर रहे शायद मुझे पता है इसके पीछे किस का हाथ है जूलियो को टेंटिस से डर लगता है पर उसके दातों में बहुत डर्द हो रहा है यहाँ आओ मिस, बैठो मैं तुमारा चेक अप कर लेती हूँ मैं वादा करती हूँ, डर्द नहीं होगा अपना मुँ खोलो, बिल्कुल नहीं मैं यह नहीं करूँगी दर के मारे उसने अपने मॉम का नंबर मिला दिया बच्चाओ, मैं नहीं करूँगी, नहीं ओ, मेरी बेबी हलो, क्या हुआ ओ, बेबी, मैं आ रही हूँ मैं हाट चोड़ता हूँ, चलाना बंद करो मैं आ गई, मैं आ गई मॉमी तुम्हें कुछ नहीं होने देगी डैड़ी भी यही है कैसी अजीब फिलिंग है क्या, यह मेरा दाथ है यह सब तुम्हारी गलती है तो मैं क्या करूँ हाँ, शायद में श्रु फ्रैंक्लिन तुम्हारी मदद करेंगे फैर, बहुत-बहुत शक्रिया सीटी, यहला आपल ओ, मुझे आपल पसंद है उप्स, मुझे लगता है मेरे दाथ की प्रॉब्लम अपने आप ठीक हो गई हे भगवान, और अब दर्स भी नहीं हो रहा कितनी खुबसूरत शाम है क्या, जूलिया का मेसेज इस मेरी मदद करो मेरा हाथ छूट रहा है ओ, नहीं, मेरी बेटी खिर्की से गिर्ने वाली है ठीक है, अब बिदत को सब ठीक है और अब डैडी से बात करने का वक्त है जैट, तुमने वो देखा 911 पर कॉल करो, अभी क्या सब आ गए, ठीक है क्या बात है, चलो उसे बचाए ही, दरवाजा बंद है जूलिया, क्या तुम मजाब कर रही हो अपना लेक्चर शुरू करने से पहले ये लिफाफा खोलिए मुझे नहीं लगता हमारे पास कोई और चारा है इसके अंदर आखिर है क्या ये तो हमारी फैमिली फोटोज है हम कितने खुश थे जूलिया ने सब सोच रखा है चलो रोमैंस जारी रखे मेरे पेरेंस खोद को रोग नहीं पाएंगे वो कितने कूल है मेरे मॉम और डाट ये फूल बिल्कुल तुम्हारी तरह खुबसूरत है ओ हानी लगता है उनके नए पाटनर्स के कॉल को कोई जवाब नहीं मिलेगा ये हमारा वला गाना है मॉम डाट आप आकिरकार फिर से एक हो गए फिर कभी अलग मत हो ना क्या आपको हमारी कहानी फसंद आई क्या आपको लगता है ओपोजेट अट्रैक्स यासा कुछ होता है कमेंट्स करके अपना जवाब बताएं और इस वीडियो को लाइक करना ना भूले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल को दबाएं ताक कि आप रूम रूम भाओगी नई वीडियोस देखना ना भूले